सो, हम आ चुके हैं माइंडटेक इंडिया लिमिटेड के मंथली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर। आज हमको इसमें 20 परसेंट की तेजी देखने को मिली, अपर सर्किट इसमें लगता हुआ नजर आया है। तो क्या इमीडिएटली हमको इसमें बाय करना चाहिए या फिर सेल करना चाहिए? अगर आप इसमें बाय करना चाहते हो तो कहाँ पर आपका एंट्री पॉइंट हो सकता है, क्या स्टॉप लॉस टारगेट हो सकता है, सब कुछ हम डिटेल में जानेंगे। इस स्टॉक से रिलेटेड आपकी जितनी भी क्यूरी होगी सारी क्यूरी सोल्व होने वाली है, ठीक है। तो सबसे पहले देख सकते हो मैंने मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट लगाया। देखो मैं इंपॉर्टेंट लेवल एक बार मैं आपको यहाँ पर बड़े टाइम फ्रेम पर दिखा दूंगा, फिर उसके बाद छोटे टाइम फ्रेम पर देखेंगे किस तरीके से हम कुछ चीज़ों को प्लान कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल था, एक जो इसका मेजर ब्रेकआउट लेवल था, जब से इसका आईपीओ लिस्ट हुआ है, आप कह सकते हो हंड्रेड रुपीज़ के आसपास, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर देख सकते हो जब पहला जब ये आईपीओ लिस्ट हुआ था 2016 के आसपास, तब भी देख सकते हो हंड्रेड रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा था। उसके बाद से कंटिन्यूसली स्टॉक एक गिरावट में था एंड 2020 के बाद से देखोगे कंटिन्यूसली प्राइस जो है यहाँ से पहले नीचे की तरफ आ रही थी, 2020 के बाद से कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ गया। फिर यहाँ पर 2020-21 में इसका एक बड़ा ब्रेकआउट हुआ, एक बड़ी तेजी हमको देखने को मिली, ठीक है। यानी कि इस लेवल से देखोगे तो एक बड़ी तेजी हमको यहाँ पर देखने को मिली। ओवरऑल अगर इस पैटर्न को आप देखोगे तो हमको एक कप पैटर्न यहाँ पर बनता हुआ नजर आया था, ठीक है। तो उसके बाद देख सकते हो एक काफ़ी शानदार तेजी हुई, हंड्रेड रुपीज़ से इसने ऑलमोस्ट हाई लगाया, एक सौ ऑलमोस्ट तीन थ्री हंड्रेड का इसने हाई लगाया। उसके बाद से थ्री हंड्रेड से फिर से प्राइस जो अपने हंड्रेड रुपीज़ के आसपास आ चुकी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या देखने वाली कि यहाँ पर इस मंथ की कैंडल देखोगे तो एक बहुत बड़ी ग्रीन कैंडल देखने को मिल रही है, जो प्रीवियस जो कैंडल थी उसको ऑलमोस्ट पूरा कवर कर चुकी है, यानी कि एक एक थोड़ा सा ट्रेंड रिवर्सल यहाँ से देखने को मिला। इससे पहले देखोगे तो मेजर ट्रेंड इसका नीचे से बुलिश था, उसके बाद एक यहाँ पर ब्रेकआउट लिया, फिर यहाँ पर फिर से सपोर्ट ले रही प्राइस एंड यहीं से अगर ऊपर की तरफ निकलती तो एक शानदार तेजी हमको इसमें देखने को मिल सकती है। तो ओवरऑल बड़े टाइम फ्रेम पर देख सकते हैं किस तरीके से अपने एक सब इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल के पास में प्राइस आ चुकी है, ठीक है। चलिए अब मैं लगा लेता हूँ इसका वीकली टाइम फ्रेम के चार्ट, वहाँ पर देख लेते हैं किस तरीके से हम इसको प्लान करेंगे, सारी चीज़ों को इंपॉर्टेंट लेवल के आसपास हम किस तरीके से एंट्री करेंगे, ठीक है। एंड दोस्तों इससे पहले एक इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, आप लोगों के लिए मैंने एक फ्री टेलीग्राम चैनल बना रखा है जहां पर लाइव मार्केट के अंदर कोई भी अपडेट होता है स्टॉक रिलेटेड या फिर कोई भी अपने इंट्राडे ट्रेड होते तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। आज भी मैंने कुछ कुछ ट्रेड शेयर किए थे निफ्टी बैंक निफ्टी के, इसके अलावा कुछ स्टॉक के अंदर मैंने आपको ट्रेड दिए थे। तो डेफिनेटली जिन लोगों ने लिए होंगे उनका काफ़ी अच्छा पैसा बना होगा, हमारे सारे ट्रेड टारगेट हिट हुए थे आज। तो आपने अगर हमारा फ्री टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके इसको ज्वाइन कर सकते हो, जहाँ पर कोई भी अपडेट होगा मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा और मुझसे आप कनेक्ट कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो अब मैंने वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट लगाया है यहाँ पर माइंडटेक का, और यहाँ पर देखो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल क्या, इससे पहले भी अगर देखोगे हंड्रेड रुपीज़ के आसपास पहले भी यहाँ पर काफ़ी अच्छा कंसोलिडेशन किया था एंड उसके बाद जब ब्रेकआउट लिया था कुछ ही हफ्तों में कुछ ही हफ्तों में काफ़ी बड़ी तेजी देखने को मिली। फिर ऊपर से देख सकते हो थ्री हंड्रेड को हिट करने के बाद यहाँ पर हमको एक कैंडल स्टिक पैटर्न देखने को मिला, डार्क क्लाउड कैंडल स्टिक पैटर्न हमको यहाँ पर देखने को मिला वीकली टाइम फ्रेम पर टॉप लेवल के आसपास। उसके बाद से कंटिन्यूसली स्टॉक में गिरावट होती जा रही है एंड फिलहाल देखो प्राइस अगेन अपने सपोर्ट लेवल के पास में आ चुकी है। और इस हफ्ते की क्लोजिंग देखोगे एक ग्रीन कैंडल के साथ इसने क्लोजिंग दी है, क्योंकि आज फ्राइडे, तो फ्राइडे के आज आज है मार्केट क्लोज हो चुका है, तो यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी अच्छी तेजी हमको देखने को मिली इस हफ्ते के अंदर, ठीक है। तो अब हम इसमें बाय किस तरीके से करेंगे वो चीज़ें हम प्लान कर लेते हैं। देखो सबसे पहले एक चीज़ समझना है कि एक दिन में हमको काफ़ी बड़ी तेजी देखने को मिली। इससे पहले भी देखोगे सबसे इंपॉर्टेंट क्या बात क्या है, जो तेजी हुई है नीचे में वॉल्यूम देखो काफ़ी अच्छे वॉल्यूम के साथ तेजी हुई है। इसके अलावा दूसरा एक रीज़न यहाँ पर दिख रहा है कि प्राइस काफ़ी अच्छे कंसोलिडेशन के बाद यहाँ पर एक ब्रेकआउट मिला। यहाँ पर देख सकते हो एक काफ़ी अच्छा कंसोलिडेशन हुआ, प्राइस यहाँ पर आई है काफ़ी हफ्तों कुछ हफ्तों तक यहाँ पर प्राइस ने वेट किया, काफ़ी दिनों तक यहाँ पर वेट करने के बाद फाइनली आज हमको एक बड़ी ग्रीन कैंडल के साथ, एक मोरूबोजू कैंडल के साथ इसने ब्रेकआउट लिया है, ठीक है। तो हो सकता है ये ब्रेकआउट सस्टेन करे ना करे, तो किस तरीके से हम प्लान करेंगे वो चीज़ों को हम देख लेते हैं। देखो सबसे पहले इंपॉर्टेंट लेवल और भी मैं मार्क कर देता हूँ जहाँ पर प्राइस एक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। तो एक जो लेवल है वो यहाँ पर ऑलरेडी इसके आसपास इसने क्लोजिंग दी, 125 का एक राउंड लेवल नंबर कह सकते हैं, या फिर इसको थोड़ा सा अगर ऊपर हम एडजस्ट करें तो लास्ट क्लोजिंग प्राइस थी यहाँ पर फर्स्ट टाइम वो थी 125 के अराउंड, 126 के अराउंड, ठीक है। तो इस लेवल के आसपास ऑलरेडी प्राइस क्लोजिंग दे चुकी है, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी अभी जरूरत नहीं है। यहाँ पर रिसेंट का अगर हम लो देखें तो यहाँ पर एक लो बना था 118 119 के आसपास, उसको भी प्राइस क्रॉस कर चुकी है। तो एक काफ़ी अच्छी तेजी हमको देखने को मिली है। डेफिनेटली आज की जो तेजी एक न्यूज़ बेस्ड तेजी हो सकती है, क्योंकि हैवी वॉल्यूम ट्रेड हुआ, डेफिनेटली इतना वॉल्यूम रेगुलर एवरीडे ट्रेड नहीं होता है, तो इसकी वजह से इतनी बड़ी तेजी रोज नहीं हमको देखने को मिलती है जनरली। लेकिन एक चीज़ आपको कंफर्मेशन के साथ हमको देखने को मिल रही है कि यहाँ पर देख सकते हो इस लो लेवल के आसपास जब भी प्राइस ने आई है तो काफ़ी अच्छा टाइम स्पेंड करने के बाद ब्रेकआउट लिया। इससे पहले भी देखोगे तो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल था, इसी के ऊपर इसने ब्रेकआउट लिया था, तेजी हुई थी, फिर से प्राइस आई है तो यहीं पर ब्रेकआउट लेकर तेजी हुई है, ठीक है। तो सिंपली अगर मैं बात करूँ यहाँ से आप अगर इसमें फ्रेश बाइंग करना चाहते हो तो नेक्स्ट डे मंडे को अगर आप चाहो तो भी बाय कर सकते हो। आपकी एंट्री पॉइंट हो सकता है सिंपली इसी कैंडल का हाई, ठीक है। आपका जो एंट्री पॉइंट होगा वो होगा इसी कैंडल का हाई के ऊपर आप यहाँ पर एंट्री ले सकते हो। स्टॉप लॉस का प्रॉब्लम हो सकता है आपको कि स्टॉप लॉस कहाँ रखें, क्योंकि अगर हम बात करें इस कैंडल का जो जेन्युइन स्टॉप लॉस बनता है इस जोन के नीचे बनता है, ठीक है। जो आपका जेन्युइन स्टॉप लॉस बनता है वो बनता है हंड्रेड रुपीज़ के नीचे की तरफ, ठीक है। हंड्रेड रुपीज़ के नीचे आपका स्टॉप लॉस बनता है, यहाँ से जेन्युइन स्टॉप लॉस। एंड यहाँ से हम टारगेट की बात करें तो कहाँ तक हमारे टारगेट प्लान हो सकते हैं, कौन से कौन से लेवल तक हमारे टारगेट बन सकते हैं, ठीक है। तो जो टारगेट लेवल की अगर मैं बात करूँ, जो पहला टारगेट हमारा बनेगा वो है एक सौ पचास के आसपास, 148 या फिर 150 एक राउंड लेवल नंबर है, तो फर्स्ट टारगेट 150 का होगा। अगर यहाँ से ऊपर की तरफ रैली होती है तो फर्स्ट टारगेट 150, दूसरा टारगेट होगा 190 के आसपास, ठीक है, 180 190 ये हमारा सेकंड टारगेट होगा यहाँ पर इस स्विंग हाई के आसपास। उसके बाद जो नेक्स्ट टारगेट हो सकता है वो काफ़ी ज़्यादा दूर है, जो इसका ऑल टाइम हाई है वहाँ तक हमारा नेक्स्ट बड़ा टारगेट हो सकता है, ठीक है। तो तीन जो मेजर रजिस्टेंस लेवल है वो तीनों जो टारगेट लेवल हमारे हो सकते हैं वो लेवल मैं मार्क कर चुका हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप रिस्क लेना चाहते हो, एक लो रिस्क के साथ अगर आप इसमें अगर आपको लग रहा है कि स्टॉक अच्छा है तो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग अगर स्टॉक है तो डेफिनेटली आप इसको बाय कर सकते हो, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि स्टॉप लॉस के बिना काम नहीं करना है, ठीक है।
चाहे कितना भी अच्छा स्टॉक हो लेकिन बिना स्टॉप लॉस के काम नहीं करना है। सिंपली आप इसमें बाय कर सकते हो इसी कैंडल के हाई के ऊपर, यानी कि 126 के ऊपर इसको बाय कर सकते हो। स्टॉप लॉस आपका जो जेन्युइन स्टॉप लॉस बनता है वो बनता है हंड्रेड रुपीज़ के नीचे। एंड यहाँ से जो तीन चार टारगेट लेवल है मैं दे चुका हूँ। First target 150, second target 190, 180 के आसपास, थर्ड टारगेट हो सकता है 300 के आसपास। तीन मेजर रेजिस्टेंस है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि प्राइस ऑलरेडी अभी हम जो बाय कर रहे हैं वो एक सपोर्ट लेवल के आसपास, यानी कि लो लेवल के आसपास बाय कर रहे हैं। पहले भी देखो यहाँ पर लो था, एक हाई लगाया, फिर से प्राइस अपने लो लेवल के आसपास आई है। मंथली मंथली का जो एक मेजर सपोर्ट लेवल था जहाँ से ब्रेकआउट होता है उसी लेवल के आसपास हमको ट्रेड करती हुई मिल रही है। तो यहाँ से हम बाय करेंगे तो टारगेट हमको काफ़ी अच्छे मिल सकते हैं। तो ये पूरा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताएं। एंड ऐसे लेटेस्ट लॉजिकल trading वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर सकते हो, बिल्कुल फ्री है, जहाँ पर मैं आप, आप लोगों के साथ बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें शेयर करता हूँ। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।